महाराष्टा तेल माजयाब बंदु भगी निना जय श्रीक्रष्णा उदिया श्रीक्रष्णा जैन्ती आहे मी तुमाला आज़ शुबेच्छा देतो महाराष्टा के राजपाल स्री सीपी राधा क्रष्णा जी मुख्यमंत्री स्रिमान एकनाथ सिंदे जी केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे साथी देश के क्रिश्यमंत्री इसी धर्ती के संतान मंत्री मरिश्द के मेरे साथी प्रताप्राव जादव केंद्र सरकार में हमारे मंत्री श्री चंद्रशेखर जी इसी धर्ती के संतान बेन रक्षा खड़से जी उपम्भुक्यमंत्री श्री अजीत पवार जी देवेंद्र फड़नमिजी महाराश्ट सरकार के मंत्री गण सांसद और विधायक गण और विशाल संख्या में हमें आशिरवाद देने के लिए आई हुई कि माताएं बहने है दूर दूर मेरी जहां भी नजर पहुंच रही है ऐसा लग रहा है माताओं का महा सागर उमठ पड़ा है यह द्रश्य अपने आप में शुकुन देता है अपनी बात शुरू करने से पहले मैं नेपाल बस हाथसे को लेकर अपनी पीड़ा व्यक्त करना चाहता हूँ इस हाथसे में हमने महराष्ट के जड़गाओं के अनेक साथियों को खोया है मैं सभी पीडित परिवारों के प्रती सम्वेदन अव्यक्त करता हूँ जैसे ही यह हाथसा हुआ हारत सरकार ने तुरंत नेपाल सरकार से संपर्क किया हमने हमारी मंत्री रक्षाताई खड़्चे को तुरंत नेपाल जाने के लिए कहा हमारे जो परीजन नहीं रहे उनके पार्थिव शरीर को हम वायू सेना के विशेश विमान से वापस लाए हैं जो गायल है उनका अच्छे से इलाज चल रहा है मैं उनके जल्द स्वस्त होने की कामरा करता हूँ मैं सभी पिडितों को विश्वाद दिलाता हूँ कि उन्हें केंद्रों और राज्य सरकार के और से पूरी मदद दी जाएगी साथियों आज लखपती दीदी का ये महा सम्मेलन हो रहा है मेरी सभी लाड़की बहेण यहां बड़ी संख्या में उपस्तित है आज यहां से तेश भर के लाखों सखी मंडलों के लिए छे हजार करोर रुपे से अधिक की राशी जारी की गई है लाखों बचद गटाशी जोडल्या गेलेला महाराष्टा तिलाम्चा पगीनेना सुद्दा कोट्यवदी रुप्याची मदद मिलालिया है इस पैसे से लाखों बहनों को लखपती ददी बनाने में मदद मिलेगी मेरी सभी माताओं बहनों को बहुत बहुत सुभेच्छा साथियों आप सभी में मुझे महाराष्टा की गवरव शाली संस्कृती और संस्कारों की भी दर्शन होते है और महाराष्टा की ये संस्कार भारत ही नहीं विश्व भर में फैले है मैं कल ही अपने विदेशी दौरे से विदेश के दौरे से लौटा हूँ मैं यूरोप के देश पोलेंड गया था और वहां भी मुझे महाराष्टा के दर्शन हुए है महाराष्टा के संस्कृति यहां के संस्कारों के दर्शन हुए है पोलेंड के लोग महाराष्टा के लोगों का बहुत सम्मान करते हैं यहां बैट करके आप इसकी कलपना नहीं कर सकते हैं वहां की राजधानी में एक कोलापूर मेमोरियल है पोलेंड के लोगों ने यह मेमोरियल कोलापूर के लोगों की सेवा और सत्कार की भावना को सम्मान देने के लिए बनाया है आप ऐसे कुछ लोगों को पता होगा दूसरे विश्वयुत के दौरान पोलेंड की अजारों माताओं और बच्चों को कोलापूर के राज़ परिवार ने शरण दी थी चत्रपती सिवाजी महराथ के संस्कारों के अनुरूप राज़ परिवार ने सामान ने लोगों ने चरणार्तियों की सेवा की जब वहां मैं महराष्ट्र के लोगों के सेवा भाव मानवता प्रेम की प्रसमसा सुन रहा था तो मेरा माथा गर्व से उंचा हो रहा था हमें ऐसे ही महराष्ट्र का विकास करके महराष्ट्र का नाम पूरी दुनिया में और उंचा करते रहना है साथियों महराष्ट्र के संस्कारों को यहां की वीर और धीर माताओं ने सुरुजित किया है यहां की मात्रु शक्ति ने पूरे देश को प्रेरित किया है आमचे जड़गा एतर वारकरी परंपराचे तीरता है महान संथ मुक्ताइची की भूमिया है उनकी साधना उनका तब आज की पीड़ी के लिए भी पेड़ा है पेड़ाबाई की कभीताएं आज भी समाज को रूडियों से बहार निकल सोचने के लिए मजबूर करती महारास्त्र का कोई भी कोना हो इतिहास का कोई भी कालखन हो मात्रुशक्ति का योगदान अब प्रतीम रहा है शत्रपति सिवार जी महाराज के जीवन को किसने दिशा दी ये काम माता जिजाओ ने किया जब समाज में बेटियों की सिख्षा बेटियों के कामकाई को महत्वन नहीं दिया जाता था तब सावित्रिवाई फूले आगे आई यानि भारत की मात्रु शक्ति ने हमेशा समाज और राष्ट के भविश को बढाने में बहुत बड़ा योगदान दिया है और आज जब हमारा देश विक्सित बनने के लिए मेहनत कर रहा है तो फिर से हमारी मात्रु शक्ति आगे आ रही है मैं अपने सामने देख रहा हूँ महराश्टर के आप सभी बहने कितना अच्छा काम कर रही है तुम्चा सगला मदे मी राजमाता जिजाओ आनी सावित्री भाई फुलेची छाप पाहतो साथ क्यों जब मैं लोग सबह चुनाओ के दोरान आपके बीच आया था तब मैंने कहा था कि हमें तीन करोड बहनों को लगपती दीदी बनाना है यानि तीन करोड ऐसी बहने और जो सेलफेल गुट में काम करती है जिनकी एक साल की कमाई एक लाख रुपिय से अधिक होगी पीते दस वर्थों में एक करोड लगपती दीदी बनी और बीते दो महिने में सिरफ दो महिने में क्यारा लाख और लगपती दीदी उसमें जुड़ गई नई बन गई याद सुद्धा एक लाख नवी लगपती दीदी याच आपल्याम महराटराथ तयार जहले आहे दो इसमें यहां की महायूती की सरकार ने भी बहुत महनत की है एकराजी, देवेंदर जी और अजित दादा की पुरी टीम माताओं बेहनों को ससक्त करने में जुटी हुई महाराश्टर में माताओं बेहनों के लिए नव जवानों के लिए किसानों के लिए एक से बढ़कर एक स्कीम्स नहीं नहीं योजनाएं चलाई जा रही साथियों लगपती दीदी बनाने का ये अभियान तिरब बेहनों बेटियों की कमाई बढ़ाने का अभियान है इतना नहीं है ये पूरे परिवार को आने वाली पीडियों को ससक्त करने का एक महा अभियान है ये गाओं के पूरे अर्थंत्र को बदल रही है यहाँ इस मैदान में मौजूद हर बेहन बेटी अच्छी तरह जानती है कि जब वो कमाने लगती है तो कैसे उसका अधिकार बढ़ जाता है घर परिवार में उसका संवान बढ़ जाता है जब किसी बेहन की कबाई बढ़ती है तो परिवार के पास खर्टने के लिए पैसे भी जादा जूडते है यानि एक बेहन का भी लगपती दीदी बनना पूरे परिवार का भाग्य बदल रहा है यहां आने से पहले पैदेश के अलग-अलग कोने से आई हुई ऐसी बेहनों के अनुभव सुन रहा था सभी लगपती दीदीओं के जो अत्मविश्वात था और मैं बहर कहता तो लगपती दीदी हूँ लेकि उसमें सब कोई दो लाग कमाने वाले थे कोई तिन लाग वाले थे कोई आट लाग वाले भी थे और ये पिछले कुछी वहिनों में उन्होंने कमाल करके दिखाई गए साथियों आज आप हर तरफ सुनते हैं कि भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक ताकत बनने जा रहा है इसमें हमारी बेहनों बेटियों की भुमी का बहुत बड़ी है लेकिन कुछ साल पहले तक ये स्थिती नहीं थी पहने हर गर हर परिवार की कुछाली की गारंटी होती है लेकिन महिलाओं को मदद मिले इसकी गारंटी लेने वाला कोई नहीं था देश की करोणों बेहनों के नाम पर कोई प्रॉपर्टी नहीं होती थी अगर उन्हें बैंक से लोन लेना होता था तो उनको मिल ही नहीं सकता थी ऐसे मैं वो कोई भी छोटा मुटा काम करना चाहे तो चाहकर भी नहीं कर पाती और इसलिए आपके इस भाई ने आपके बेटे ने एक संकल पलिया मैंने तै कि कुछ भी हो जाए मेरे देश की माताओं बेहनों बेटियों की हर मुश्किल को कम करके ही रहूंगा इसलिए मोधी सरकार ने एक के बाद एक महिला हित में निर्णे लिए मैं आज जुनोती देता हूँ पहले की सरकारों के साथ दसक एक तरफ रख लीजिए एक तराजु में एक तरफ साथ दसक और दूसरे तराजु में मोधी सरकार के दस साल तराजु में रख लिए जाए कितना काम मोधी सरकार ने तेश की बेहनों बेटियों के लिए किया है वो आज अधिके बाद किसी सरकार ने नहीं किया है साथ हो यह हमारी सरकार है जिसने तै किया कि गरिवों के जो घर सरकार बनाती है वो महिलाओं के नाम पर रजिस्टर हो अभी तक जो चार करोड घर बने है उनमें से अधिकतर महिलाओं के नाम पर है अभी तीन करोड और घर बनाने वाजे है इनमें से भी अधिकतर घर हमारी माताओं बेहनों के नाम ही होंगे महिलाओं के नाम होंगे दूसरा काम हमने बैंकों से जुड़ी व्यवस्ता में किया पहले जंदन खाते खोले तो सबसे ज़्यादा बेहनों के खाते खुले फिर मुद्रा योजना शुरू की हमने बैंकों को कहा कि आप बिना गारंटी के लोन दो और अगर गारंटी चाहिए तो मोधि मोजूद है इस योजना की करीब सत्तर प्रतिशत लाभारती माताओं बेहने है देश में कुछ लोग थे वो कहते थे कि महलाओं को ऐसे लोन मत दो दूब जाएगा इसमें रिस्क है लेकिन मेरी सोच अलगती मुझे आप पर अपनी मात्रु शक्ति पर उनकी इमानदारी पर उनके कर्तुर्त्व पर पूरा भरोसा है माताओं बेहनों ने महनत की और इमानदारी से लोन भी लोटाएगे अब तो मुद्रा रून की सीमा हमने 20 लाग कर दी है हमने रेडी फुटपात पर काम करने वालों के लिए भी स्वानिती योजना चलाई इसमें भी पिना गारंटी का रन दिया जा रहा है इसका भी बहुत बड़ा फाइदा हमारी बेहनों को हमारी बेटियों को हो रहा हमारे विश्व कर्मा परिवार जो हस्तकला का काम करते हैं इसमें भी बड़ी संग्या में हमारी बेहने जुड़ी है उनकी गारंटी भी हमारी सरकार ने ली साथियों पहले जब मैं सक्खी मंडलों की बात करता था महिला सेल्फ हेल्फ गुरुप्ति की बात करता था तो बहुत कम लोग थे जो यह देख पाते थे कि इसका महत्व क्या है आज देखिए यह भारत के अर्थतंत्र की एक बहुत बड़ी शक्ति बनती जा रही है काउं गाउं में तूर सुदूर आजिवासिक छेत्रों में सक्खी मंडरों से जो परिवर्तन आ रहे हैं वो सब के सामने हैं तद साल में यह आकड़ा भी बहुत बड़ा है तद साल में दस करोण बहने इस अभियान से जुड़ चुकी है और हमने इनको भी बैंकों से जोड़ा है हमने उने बैंकों से आसान और सस्ता रन दिया है बैंक आपको आकड़ा देता हूँ और यह सुन करके आप जुरूर चौंग जाएंगे और आपको शायद मन में गुस्सा भी आएगा क्या मेरा देश पहले ऐसे भी चलता था क्या साल 2014 तक साल 2014 तक 25,000 करोड रुपे से भी कम 25,000 करोड रुपे से भी कम बैंक लोन सक्खी मंडलों को मिला था 2014 से पहले 25,000 करोड से भी काम याद रखिए कि ये मैं उन महिला फेल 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 गुप की बात करता हूँ सिर्फ 25,000 करोड जबकि पिछले दस सालों में करीब 9,000,000 करोड रुपिये की मदद दी गई है कहां 25,000 करोड और कहां 9,000,000 करोड कि इतना ही नहीं सरकार जो सीजी मदद देती है उसमें भी लगबाग 30 गुना की बड़ोतरी की गई है इसका पन्राम ही आया है कि आज गाओं के हमारी बहने अपनी आई भी बड़ा रही है और देश को मजबुद भी बना रही है और मैं फिर से कहता हूँ ये तो अभी ट्रेलर है अब हम पहनों बेट्चों की भुमी का का और विस्तार कर रहे हैं आज समाल लाग से अधिक बैंक सठियां गाओं गाओं बैंकिंग सेवाए दे रही है और अभी मुझे कुछ बेहने बता रही थी एक एक करोड रुप्य का कारोबार करती है अब हम बेहनों को रोन पाइलट बना रहे हैं हम बेहनों के समुओं को लाखों रुप्य का ड्रोन दे रहे हैं ताकि वे ड्रोन से आधुनी खेती करने में किसानों की मदद कर पाएं हम दो लाख पसू सख्यों को भी ट्रेन कर रहे हैं ताकि वे पसू पालकों को मदद कर सके यही नहीं आदुनिक खेती के लिए प्राकृतिक खेती के लिए भी हम नारी शक्ति को ही नेत्रुत्व दे रहे हैं इसके लिए हमने क्रशी सखी कारकम शुरू किया है ऐसी लाखों क्रशी सखियां आने वाले समय में देश के गाउं गाउं में हम बनाने के लिए आगे बढ़ रहे हैं इन सभी अभ्यानों से बेटियों को रोजगार भी मिलेगा उनका आत्मविस्वाद भी बढ़ेगा और बेटियों के सामर्त को लेकर समाज मैं भी एक नई सोच का निर्माण होगा साथियों अभी पिछले महने ही देश का एक बजेट आया है इसमें माताओ बैनों बेटियों से जुड़ी योजनाओं के लिए तीन लाग करोड रुप्य रखे गए हैं बेटियां चानदा संख्या में तोकरी करें इसके लिए दप्परों में फैक्टरियों में उनके लिए विशेश सुविधाय बनाने की गोशना की गई हैं रहने के लिए वरकिंग विमन हॉस्टेल की सुविधा हो बच्चों के लिए क्रेज की सुविधा हो इसके लिए केंद्र सरकार काम कर रही है हमारी सरकार बेटियों के लिए हर सक्तर खोल रही हैं यहां कभी उन पर पाबंदियां थी आज तीनों सेदाओं में महिला अपसर तैनाथ हो रही हैं फाइटर पाइलर तैनाथ हो रही हैं साइनी स्कुलों में साइन्य अकादमियों में बेटियों को दाखला मिल रहा है जो हमारी पुलिस फोर्स हैं जो हमारे अर्थसाइनिक बंग है उनमें बेटियों के संख्या में बहुत बड़ी वृद्धि हुई है गाउं में क्रिशी और डेरी सेक्टर से लेकर स्टार्ट अफ फ्रांती तक आज बड़ी संख्या में बेटियां बिजनेस मैनेज कर रही हैं राजनिती में भी बेटियों की भागिदारी बड़े इसके लिए हमने नारी शक्ति बंदन कानून बनाया है साथियों माताओं बेहनों बेटियों का सामर्थ बढ़ाने के साथ साथ उनकी सुरक्षा भी देश की प्राफिक्ता है मैंने लाल के लिए से भी बार बार इस विशे को उठाया है आज देश का कोई भी राज्य हो अपनी बेहनों बेटियों की पीड़ा को उनके गुशे को बैस समझ रहा हूँ मैं एक बार फिल पेश के हर राज्य नितिक दल से कहूंगा हर राज्य सरकार से कहूंगा कि महिलाओं के खिलाब अपरात अक्षम में पाप है दोशी कोई भी हो वो बचना नहीं चाहिए उसको किसी भी रूप में मदद करने वाले बचने नहीं चाहिए अस्पताल हो, स्कूल हो, सब्तर हो, या फिर पुलिस व्यवस्ता है जिस बीस तर पर ला परवाई होती है, सब का हिसाब होना चाहिए उपर से नीचे तक मैं से एक दम साब जाना चाहिए ये पाप अक्षम में है, रे सरकारे आती रहेगी, जाती रहेगी लेकिन जीवन की रक्षा, और नारी गरीमा की रक्षा, इस समाज के रुप में भी, और सरकार के रुप में भी, हम सब का बड़ा दाईत्व है साथ क्यों, महिलाओं पर अप्त्याचार करने वालों को, कड़ी से कड़ी सजा देने के लिए, हमारी सरकार कानूनों को भी लगातार सक्त कर रही है आज इतनी बड़ी संग्या में, देश की बेहन और बेट के यहाँ है, तो इसलिए मैं विशेश तोर पर आपको बताना चाहता हूँ पहले शिकायत आती थी, कि समय पर F.I.R. नहीं होती, सुनवाई नहीं होती, मुकद्दमों में देर बहुत लगती है ऐसी अनेक अर्चनों को हमने भारतिय न्याय सहीता में दूर कर दिया है इसमें पूरा चप्टर महिलाओं और बच्चों के साथ होने वाले अत्याचार के समन में बनाया गया है अगर पीडित महिलाओं को ठाने नहीं जाना है तो वो गर बैठे E.F.I.R. दर्ज करा सकती है हमने ये भी पक्का किया है कि E.F.I.R. से आने के स्तर पर कोई टाल मटोलिया पिर छेड़ छाड़ नहीं कर पाएगा इससे तेजी से चांच करने और दोश्यों को कड़ी सजा मिलने में भी मदद मिलेगी साथियों नए कानुनों में नाबालिगों से हुए यह उन अपरादों पर फांसी और उम्रकेद की सजा का प्रावदान किया गया है बेटियों के साथ शादी के नाम पर भी दोखे के कई मामले आते रहें पहले इसके लिए कोछ पस्थ कानुन नहीं था अब भारतिय न्याई सहीता में शादी के जूठे वादों और छल को भी साप साप परिभाचित किया गया है मैं आपको विश्वाद दिलाता हूँ केंद्र सरकार महिलाओं के खिलाप अत्याचार रोकने के लिए हर तरीके से राज्य सरकारों के साथ है हमें भारत के समाच से इस पाप की मानसिक्ता को मिटा कर ही रुकना होगा इसलिए साथियों आज भारत विख्षित होने के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है और उसमें महाराष्ट्र की बहुत बड़ी भूमी का है महाराष्ट्र विख्षित भारत का एक चमकता सितारा है महाराष्ट्र दुनिया भर के निवेशकों के लिए आकर्षण का केंद्र बनता जा रहा है महाराष्ट्र का भविश जादा से जादा निवेश में है नोक्री के नए आउसरों में है आणि महायूती चे सरकार मनजे गुदवकणूक आणि नोक्री की गारंटी आए महाराष्ट को आने वाले कई कई बर्षों तक महायूती की स्थीर सरकार की जरूरत है महाराष्ट को महायूती की ऐसी सरकार की जरूरत है जहां उद्योगों को प्रोच्षाइज कर सके महाराष्ट में ऐसी सरकार की जरुत है जो नव जवानों की पढ़ाई काउसल और नोकरी पर बदल दे सकते मुझे पुरा भरोसा है कि महाराष्ट की सिर्टा और सम्रुद्ध के लिए क्यांकि माता ये बहने आगे बढ़कर पेरा साथ देगी मुझे आप बहनों पर पुरा भरोसा है एक बार फिर महाराष्ट की यूती सरकार के कामों को भारत सरकार के जरुब से हर प्रकार की मदद का अच्ष्वासन देते हुए आप सब को बहुत बहुत चुप कामराई देता हूँ मैरे साथ बोलिए भारत माता की दोनों हाथ उपर करके मुठ्थी बन करके पुरी ताकत चे बोलिए भारत माता की भारत माता की, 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 भारत मा